हिंदी के एक कवी है नरेश सकसेना जी, उनकी कुछ पंक्ती मुझे बहुत इंस्पायर करती है, मैं आपके साथ शेयर करूँगा, वो कहते हैं कि पुल पार करने से पुल पार होता है, नदी पार नहीं होती, पुल पुल होता है, नदी नदी होती है, पुल पार करने का मतलब ये नहीं है कि आपने नदी पार कर ली नदी पार करने के लिए नदी में धसना पड़ता है और जब आप नदी में धसते हैं तब आपको पुल की वैल्यू पता चलती है पुल का असली अर्थ तब समझ में आता है जब वेक्ति नदी में धसता है आपके पास आज जो study material है जो पाथन सामगरी है वो pull है उसकी value करिए बहुत लोगों के पास वो नहीं है और ना वो अवसर है पढ़ने का उसकी value करिए आपको ये अर्थ तब समझ में आता जब आपके पास पाथन सामगरी का अभाव होता